आज तोची तन्वी दोनों के स्कूल का आखिरी दिन था। आज से समर वेकेशन बोलने वाले हैं तो बच्चों का तो बढ़िया मज़ा मज़ा है, लेकिन हम लोगों को कितनी सज़ा मिलने वाली है उसका तो अंदाज़ा है ही नहीं। पूरे दिन घर पे परेशान करने वाले हैं। तो बस तन्वी को स्कूल भेजा तैयार करके और थोड़ी देर में देखा कि मम्मी यहाँ पे काफ़ी सारा फैलाए हुए हैं। तो मैंने पूछा, मम्मी, क्या हो रहा है? तो मम्मी बोली, इतना सारा दही रखा है दो तीन दिन का दूध रखा है, तुम लोग इस्तेमाल ही नहीं करते हो, बहुत सारा इकट्ठा हो जाता है, कहाँ तक फ्रिज में रखें, जगह ही नहीं है, ऐसा करो ये दूध बचा है इसका कुछ यूज़ कर लो वरना ये फट जाएगा। तो पहले तो मैंने सोचा कुछ पाँच मिनट तक कि आखिर इसका क्या बनाऊँ क्या बनाऊँ। फिर मैंने यहाँ पे मम्मी ने जो छाछ बनाई थी उसकी लस्सी पी और फाइनली दिमाग काम कर गया और मैंने मम्मी से बोला, मम्मी अब आज आप आराम करो, घर का पूरा खाना मैं बनाऊँगी, वो भी इस दूध से। तो मम्मी हंसने लगी, बोली दूध से कैसे खाना बन जाएगा? हमने कहा मम्मी देखते जाइए, बिल्कुल शाही खाना बनेगा, बिल्कुल होटल रेस्टोरेंट वाला, आप देखते जाइए। तो मैं दूध लेकर के आ गई ऊपर और सबसे पहले मैंने नहाया, फिर दूध को रखा गैस में गर्म करने के लिए और यहाँ पर लिया आधा नींबू। नींबू को बढ़िया से हमें निचोड़ना है, इसके बीज अलग करके। फिर इसमें हमने थोड़ा सा पानी मिला लिया नींबू को, क्योंकि हमें यहाँ पे ना दूध को फाड़ना फाड़ना है तो आप चाहे नींबू की जगह विनेगर का यूज़ भी कर सकते हैं। बट यहाँ पे मैंने देखा जैसे ही दूध गर्म हुआ और ये फट गया। मैंने कहा लो, मैंने तो कुछ मिलाया भी नहीं है और ये फट गया है। मम्मी सुबह से कह ही रही थी कि फट जाएगा फट जाएगा और सच में फट गया। लेकिन मैंने कहा ये अच्छे से फट जाए इसके लिए थोड़ा सा इसमें नींबू का रस डाल देती हूँ और जैसे ही मैंने नींबू का रस डाला तो ये बहुत अच्छे से फट गया। बस ऐसा ही हमें चाहिए था, मेरा काम तो खैर हो ही गया है। अब क्या करेंगे, इस फटे दूध को हम एक छन्नी में ट्रांसफ़र कर लेंगे और इसका ऊपर जितना भी छेना है या जो पनीर है इसको हम निकाल लेंगे। और नीचे जो इसमें आ, पानी है ना उसको हमें फेंकना नहीं है, इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, इसको हम किसी अलग बाउल में निकाल लेंगे इस पनीर को और ये जो पानी है इसको हम साइड में रखेंगे। इससे हम बोला ना पूरा खाना बनाने वाले हैं तो इसको बिल्कुल नहीं फेंकना है हमें। बाकी पनीर में हम क्या करेंगे, पानी डाल करके बढ़िया से इसको धो लेंगे। वैसे धोने की भी ज़रूरत नहीं है क्योंकि हमने इसमें नींबू ऐड किया है तो हमें तो घर का खाना बनाना है तो खटाई तो वैसे ही हम इस्तेमाल करते हैं, लेकिन विनेगर डाला है तो फिर ज़रूर ज़रूर ही धोना है ताकि विनेगर का जो टेस्ट है वो निकल जाए। अब क्या करेंगे, हम इसको बढ़िया से निचोड़ लेंगे। मतलब हमें कपड़े में डालने की या उससे निचोड़ने की ज़रूरत नहीं है, हम छन्नी में ही इस तरह से दबा दबा करके जितना पॉसिबल है उतना पानी निकाल लेंगे। बहुत परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, रह जाता है पानी तो कोई दिक्कत नहीं है। अब इस पनीर को हम एक प्लेट में डालेंगे और इस तरह से अलग-अलग कर देंगे और रख देंगे, ऐसी खुले में ही रख देंगे। थोड़ा बहुत इसमें मॉइस्चर है, पानी निकल चुका है ऑलमोस्ट, तो इस तरह से अलग-अलग ये पनीर हो गई है। तो बस ऐसी पनीर हमें चाहिए थी आज के खाने के लिए, हमको कोई इसमें क्यूब्स वगैरह कट नहीं करने थे। तो पनीर को रखते हैं हम फटाफट से साइड में। और यहाँ पर जो पानी हमने आ, निकाला हुआ है पनीर का, तो इसमें क्या करेंगे हम, थोड़ा सा पानी अलग एक बाउल में निकाल लेंगे। इसका हम इस्तेमाल करने वाले हैं जो हमने छोटे बाउल में निकाला है, क्योंकि हमें इतने ही पानी की ज़रूरत है। बाकी पानी का यूज़ आप अगर मतलब रख सकते हैं फ्रिज में, अगले दिन कोई सब्ज़ी वगैरह बनाए उसमें यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। तो मुझे जितने पानी की ज़रूरत थी मैंने उतना ले लिया है। अब यहाँ पर हम ले रहे हैं मैदा, क्योंकि हम बनाने वाले हैं naan roti. तो अब आप समझ गए होंगे फ्रेंड्स कि दूध से हम पूरा खाना बनाने वाले हैं, paneer ki sabji भी और साथ ही साथ naan roti भी। और क्या चाहिए, बिल्कुल होटल ढाबा वाला खाना घर पर ही मिल जाए, वो भी सिंपल से दूध से, तो फिर क्या चाहिए। चलिए तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे मैंने दो कप मैदा लिया है, तो उस हिसाब से हम यहाँ पर दो चम्मच डालेंगे तेल, स्वाद अनुसार नमक डालेंगे, आधा चम्मच चीनी डालेंगे। चीनी से नान बहुत सॉफ्ट बनती है। और इसमें नाप करके डालेंगे एक चौथाई चम्मच मीठा सोडा, यानी कि खाने वाला सोडा। बिल्कुल नाप करके डालना है, दो कप के हिसाब से एक चौथाई चम्मच बिल्कुल परफेक्ट है, जितना मैं आपको वीडियो में दिखा। अब हम इसमें डालेंगे एक चम्मच दही। दही कम ही डालना है क्योंकि जो हम पानी का इस्तेमाल कर रहे हैं पनीर की, उसमें ऑलरेडी नींबू पड़ा हुआ है, तो नींबू की खटाई थोड़ी बहुत है, इसलिए मैं दही कम डाल रही हूँ। और इस पानी से जब हम आटा लगाएंगे और नान बनाएंगे ना, आप रिजल्ट देखिएगा, इतनी कमाल की नान रोटियाँ बनती हैं, एकदम सॉफ्ट, बिल्कुल मज़ेदार सी। आप देखना रिजल्ट फाइनल कितनी अच्छी नान रोटियाँ बनेंगी। तो बस इसी पानी से हमें आटा को गूँथना है और आटा को थोड़ा हमें सॉफ्ट गूँथना है, ठीक है। अब इसको हमें रखना होगा कम से कम 10 से 15 मिनट रेस्ट के लिए। तो यहाँ पर मैं इस्तेमाल कर रही हूँ ऑडी यूनी रैप का। इससे जो आटा है वो सूखेगा नहीं, इसमें पपड़ी नहीं जमेगी और पर्याप्त मॉइस्चर बना रहेगा। तो बस इसको हम ढक करके 10-15 मिनट रेस्ट के लिए छोड़ देते हैं। तो आटा तो हमने लगा लिया है, अब हम फटाफट से तैयारी करेंगे सब्जी के लिए। तो यहाँ पर मैं ले रही हूँ एक चॉपर। चॉपर में हम सबसे पहले लेंगे दो मीडियम साइज़ की प्याज। इसको हम इस तरह से रफली काट करके अच्छे से चॉप कर लेंगे। आप चाहे तो इसको हाथों की मदद से भी बारीक बारीक कट कर सकते हैं। हमने प्याज को बढ़िया से चॉप कर लिया है। अब यहाँ पे हमने ले लिए हैं दो मीडियम साइज़ के टमाटर, इसको भी हम इसी तरह से चॉप करना है। तो यहाँ पर फ्रेंड्स मैं आपको फिर से याद करा दूं, अगर मेरी रेसिपी अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, इस वीडियो को शेयर ज़रूर कर देना और अपना एक प्यारा सा कमेंट कमेंट बॉक्स में करना बिल्कुल मत भूलना। तो बस यहाँ पे हमारी सारी तैयारी हो चुकी है। तो चलिए फटाफट से चलते हैं गैस की तरफ। तो यहाँ पर हमने एक कढ़ाई रखी है, इसमें थोड़ा सा तेल डालेंगे, फिर डालेंगे जीरा, एक तेज पत्ता डाल देंगे और हरी मिर्च डाल देते हैं। अब इसमें हम डाल देते हैं बारीक कटा हुआ अदरक, हल्का सा इनको हम भून लेंगे और इसके बाद इसमें हम डाल देते हैं चॉप किया हुआ प्याज। प्याज को हमें लाइट गोल्डन होने तक अच्छे से फ्राई करना है। और यहाँ पर प्याज का कलर लाइट गोल्डन हो चुका है, तो इसमें हम ऐड करते हैं टमाटर। टमाटर को भी हम बढ़िया से मिक्स करेंगे।
अब हम इसमें डालेंगे कुछ मसाले। तो मसाले बिल्कुल सिंपल जाएंगे इसमें, हल्दी पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, धनिया पाउडर और साथ ही में जाएगा इसमें गरम मसाला। क्योंकि हम ये बना रहे हैं paneer bhurji बिल्कुल होटल स्टाइल, तो इसमें बिल्कुल सिंपल मसाले जाते हैं, कोई भी एक्स्ट्रा का मसाला नहीं जाता है। तो बस अच्छे से हम मसाले को मिक्स करेंगे और लगभग तीन से चार मिनट के लिए धीमी आंच पर बढ़िया से भूनेंगे। और जैसे ही मसाले अच्छे से भुन जाएंगे तो इसमें हम डाल देंगे बिल्कुल होटल वाला टच देने के लिए कसूरी मेथी। और साथ में यहाँ पे मैंने शिमला मिर्च थोड़ा सा मोटे मोटे टुकड़ों में कट करके रखी है, तो शिमला मिर्च को डाल देंगे, स्वाद अनुसार नमक ऐड कर देंगे और अच्छे से इनको भी हम मसाले के साथ मिक्स करते हुए आधा से एक मिनट के लिए बढ़िया से भूनेंगे। अब इसके बाद इसमें हमने जो पनीर बना के रखा हुआ था ना, इसको हम डाल देंगे और इसको भी हम बढ़िया से मिक्स करेंगे। और मिक्स करने के बाद हमें इसको ढक करके दो तीन मिनट तक पकाना है। टोटल बनने में सात से आठ मिनट का समय लग जाता है इस सब्जी को। तो बस ढक देते हैं दो तीन मिनट के लिए और इसको धीमी आंच पर पकने देते हैं। दो तीन मिनट बाद हमारी जो paneer bhurji है बनके बिल्कुल तैयार है, जिसे हमने सिर्फ दूध से बना करके तैयार किया है। अब आप कहेंगे प्याज टमाटर तो डाला है ना रक्षा, तो देखिए प्याज टमाटर तो ऐसी है कि हमेशा घर पर अवेलेबल रहता ही रहता है, लेकिन अगर आप नहीं भी डालेंगे प्याज तब भी काम चल जाएगा, ठीक है। सिर्फ आप हरी मिर्च और अदरक के साथ भी इसको बना सकते हैं। तो ये लीजिए तैयार हो गई हमारी बहुत ही टेस्टी बिल्कुल होटल स्टाइल paneer bhurji, जिसको हमने सिर्फ दूध से बना करके तैयार किया है। इसको हम एक सर्विंग बाउल में निकाल लेते हैं। देखिए कितनी बढ़िया बनी है और बहुत हेल्दी भी होती है ये सब्जी और अच्छी भी लगती है खाने में। तो यहाँ पे सब्जी तो रेडी हो गई है, अब बनाते हैं अपनी नान रोटियाँ। तो यहाँ पर लगभग 10 से 15 मिनट हो चुके हैं, आटा हमारा एकदम सॉफ्ट है। इसकी हम बनाएंगे सबसे पहले तो लोइयाँ। तो naan roti की जो लोई का साइज़ होता है वो नॉर्मल रोटी से थोड़ा सा बड़ा होता है। अब इसमें हम थोड़ा सा आटा को डस्ट करेंगे, ऊपर से थोड़ा हरा धनिया लगाएंगे और ये मैंने ले ली है कलौंजी। कलौंजी ना हो तो आप स्किप कर सकते हैं या फिर काले तिल का यूज़ भी कर सकते हैं। ये इसलिए डालते हैं क्योंकि जो आ, होटल में हमें naan roti मिलती है उसमें इस तरह से कलौंजी और हरा धनिया जो है मिलता है, इसलिए मैं बिल्कुल वैसी बनाने वाली हूँ। इसके बाद इसको हम थोड़ा सा अंडाकार शेप में बेल लेंगे। थोड़ा सा हमें इसको मोटा सा बेलना होता है, तो मैंने दो naan roti यहाँ पे बेल के तैयार कर ली हैं। इसको पलट करके उल्टे साइड में थोड़ा सा पानी लगाएंगे। हमें चाहिए होगा लोहे का तवा, नॉन स्टिक नहीं, लोहे का तवा अगर बिल्कुल होटल जैसी रोटी चाहिए तो, और हैंडल वाला तवा चाहिए होगा। रोटी को हम उस तरफ से डालेंगे जिस तरफ से हमने पानी लगाया हुआ है। गैस को हम मीडियम करेंगे और इसको सिकने देंगे और इस तरह से बबल्स इसमें रोटी में बन जाएंगे। और जैसी बबल्स बन जाएं तो हम तवे को पलट करके उल्टा करके इसको सेकेंगे। गैस की फ्लेम मीडियम या हाई कर लेंगे इस स्टेज पर और बढ़िया से हमें घुमाते हुए इसको सेकना है। एकदम छुलाना नहीं है, थोड़ा सा आग के ऊपर रखना है ताकि धीमी धीमी हीट पहुंचे और ये बढ़िया से सिके।
तो इस तरह से घुमाते जाइए और बीच बीच में चेक करते जाइए कि हमारी रोटी कितनी सिक गई है। पता चला आप घुमाते जाएँ, रोटी सारी जल जाए। तो देख सकते हैं हमारी जो रोटी है बहुत अच्छे से सिक चुकी है। इसमें हम घी लगा लेते हैं, घी बटर जो भी आप लगाना चाहें। और अब जो धार वाला स्पैचुला आता है ना, उसकी मदद से इसको हम निकाल लेंगे। तो बस जैसे ही आप थोड़ा सा इस तरह से करेंगे, आसानी से निकल जाती है। और आप देख सकते हैं हमारी naan roti बनके बिल्कुल तैयार हो चुकी है। ये देखिए, तो इस तरह से हम दोनों रोटियाँ सेक करके तैयार कर लेंगे। और ये लीजिए हमारी naan roti बिल्कुल रेडी है। अभी मैं आपको इसका टेक्सचर दिखाऊंगी ना तो आप देखते ही रह जाएंगे। नॉर्मल naan roti से कहीं गुना ज़्यादा ये रोटी बहुत अच्छी लगती है। पनीर के पानी से जो बनी होती है ना, इसमें एक अलग ही स्वाद होता है। तो तैयार हो गया हमारा पूरा कॉम्बो paneer bhurji प्लस naan roti, जिसको हमने दूध से बना करके तैयार किया है। अगर कोई ऑप्शन ना हो, कोई सब्जी ना हो, अगर अचानक मेहमानों को आना हो या घर वालों को कुछ स्पेशल खाना हो, तो दूध से आप ये कॉम्बिनेशन बना सकते हैं। बहुत ही अच्छा लगता है। आपकी तारीफ़ें ज़रूर होंगी जब आप ये बताएंगे कि हमने दूध से ये पूरा थाली बना करके तैयार की है। तो ये जो थाली है ये स्पेशली मेरी फेवरेट नहीं है, मेरे बच्चों की बहुत फेवरेट है। उनको paneer bhurji बहुत ज़्यादा पसंद। और naan roti की बात करूँ, वो तो तन्वी की बहुत फेवरेट है। तो उनका टाइम भी हो गया है, स्कूल से ये दोनों आ भी गए हैं और इंतज़ार भी कर रहे हैं। तो मैंने कहा एक एक और मैं खिलाऊंगी इन दोनों को, क्योंकि इनके एग्ज़ाम जो ख़त्म हुए हैं, अब ये दोनों बिल्कुल तैयार हैं मुझे और नानी को परेशान करने के लिए। तो बस उसके बाद मैं इनको थाली दूंगी, ये लोग खाएंगे। अब मैं आपको दो रोटी मैंने और सेकी हुई हैं, अब मैं इनको आपको दिखाती हूँ तोड़ करके। इनका टेक्सचर देखिएगा ध्यान से, कितनी सॉफ्ट, जैसे ब्रेड होती है ना, बिल्कुल वैसे ही बहुत ही सॉफ्ट बनती हैं, एकदम मतलब फूली फूली, मज़ा आ जाता है इसको खा करके। तो आप लोग ट्राई ज़रूर करना, दूध से ये कॉम्बो ज़रूर बनाना, मैं पर्सनली आपसे बोल रही हूँ, बहुत ही अच्छी रेसिपी बनती है। मेहमानों को भी खिलाएंगे तो वो बड़े मज़े से खाएंगे और आपकी तारीफ़ करेंगे। तो वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में अगली रेसिपी के साथ। Bye bye.